सो हेलो गाइस, क्या हाल चाल है आप सबके? I hope you all are good. आप सबकी अच्छे से प्रिपरेशन चल रही है और एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे, जहां पे हम आजकल डिस्कस कर रहे हैं एमसीक्यू की एक सीरीज, जिसमें हम कॉमर्स से रिलेटेड अपने जो Assistant Accountant की बेसिकली पोस्ट के लिए है उसके एमसीक्यू यहाँ पे डिस्कस करते हैं और डिटेल में डिस्कस करते हैं हर एक ऑप्शन को, ताकि अगर इनडायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछा जाए तो उसका आंसर आप आसानी से दे पाओ। और ये आपके जो एमसीक्यू हैं वो आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे, Assistant Accountant के एग्जाम्स हो, चाहे नेट के एग्जाम्स हो, चाहे आपके जो कॉमर्स के एलटी के एग्जाम्स हो, या अलग तरह के जितने भी कॉमर्स से रिलेटेड एग्जाम्स हैं, तो वहाँ पे आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसके नौ पार्ट मैं पहले ही यहाँ पे अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। ये आज का हमारा टेंथ पार्ट है, ठीक है। इसमें भी मैंने फिफ्टीन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं, कुछ प्रीवियस ईयर के हैं, है ना, प्रीवियस ईयर के पेपर्स से हैं, कुछ यहाँ पे जो मुझे लगते हैं कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए करवाने, तो वो आपके लिए क्वेश्चंस यहाँ पे हैं। और सारा जो सिलेबस है उसको कवर किया गया है, चाहे वो ऑडिटिंग का हो, चाहे मैनेजमेंट का हो, चाहे पार्टनरशिप का हो, चाहे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हो, चाहे आपके अदर कोई जो आपके टॉपिक हैं, वो सारा इसमें कवर किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपको आने वाली वीडियोस में नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपने पास, I hope कि आपको दिख पा रहा है। The following information is disclosed by A. इसमें बताया गया है कि जो ए कंपनी है तो उसके द्वारा एक इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज की गई है, बताई गई है, जिसमें कहा गया है कि डाउटफुल डेट है, ठीक है। डाउटफुल डेट किस कौन सी डेट पे, एक एक दो हज़ार बारह को, यानी कि एक जनवरी दो हज़ार बारह को अपने पास डाउटफुल डेट कितने हैं, सिक्स थाउजेंड के डाउटफुल डेट हैं, ठीक है। और bad debt written off during two thousand twelve, यानी कि दो हज़ार बारह में जो बैड डेट का पेमेंट किया गया उनको, उनका जो उनको रिटर्न रिटर्न ऑफ कर दिया गया, यानी कि जो बैड डेट थे उनका आ, उनको राइट ऑफ कर दिया गया। तो कितने का राइट ऑफ किया, बारह सौ रुपये का, ठीक है। बैड डेट और डाउटफुल डेट आपको समझ में आता होगा। देखिए डाउटफुल डेट वो डेट होते हैं जो हमें लगता है फ्यूचर में कि वो उनसे पैसा हमें रिकवर नहीं होने वाला है, ठीक है। वो डेटर, टोटल डेटर है, उस डेटर का कुछ पार्ट हमें रियलाइज होता है कि हमें पहले से लगता है कि हमें इतना रिकवर नहीं हो पाएगा, तो जो पार्ट हमें लगता है कि रिकवर नहीं हो पाएगा उसको बोलते हैं डाउटफुल डेट। और एक्चुअल में जो डाउटफुल डेट जो है रिकवर की स्टेज से बाहर चले जाती है, यानी कि एक्चुअल में जिनसे पैसा नहीं मिल पाता है वो बैड डेट बन जाते हैं, ठीक है। दोनों में डिफरेंस समझना जरूरी है, क्योंकि डाउटफुल मतलब हमें लग रहा है, हमें डाउट है कि इससे पैसा हमें नहीं मिल पाएगा, इसलिए वो डाउटफुल है। जब वो रियल में वो डाउटफुल अच्छे पूरी तरीके से पैसा उससे मिलने की संभावना ख़त्म हो चुकी है, रियल में ये सिचुएशन आ गई है, तो वो हो जाता है हमारा बैड डेट। इसके लिए हम प्रोविज़न क्रिएट करते हैं, ठीक है, provision for bad debt, provision for doubtful debt. तो हम प्रोविज़न इसलिए बनाते हैं ताकि कल के दिन में अगर हमको इन बैड डेट से या डाउटफुल डेट से लॉसेस हों तो उसको हम रिकवर कर पाएँ, उसका हम पेमेंट, उससे हम पे आउट कर पाएँ इसको, ठीक है, इसके लिए। तो चलिए देखते हैं। प्रोविज़न फॉर डाउटफुल डेट है एक जनवरी 2012 को छः हज़ार रुपये का, ठीक है। ये प्रोविज़न बनाया था डाउटफुल डेट के लिए छः हज़ार रुपये का, कब, एक जनवरी 2012 को। और इसके साथ ही 2012 में बारह सौ रुपये का जो पेमेंट था वो कर दिया गया, किसके लिए, बैड डेप्ट के लिए। बैड डेप्ट रिटर्न ऑफ कर दिए, यानी कि जो बैड डेट्स थे जिनने पैसा रिकवर नहीं हो पाया तो उसकी हमने भरपाई कर दी अपने प्रोविजन से। फिर आगे बोलता है इकतीस बारह दो हज़ार बारह को, ठीक है, इकतीस दिसंबर 2012 को आ, क्या है, टोटल डेटर्स है हमारे अस्सी हज़ार, ठीक है। यहाँ पे बोला है, देखिए यहाँ पे तीन चीज़ें हमें दी गई हैं, एक यहाँ पे फोकस करना, ये दिया है एक जनवरी 2012 को डाउटफुल डेट, ठीक। दूसरा 2012 में ही बारह सौ रुपये का हमने क्या किया, रिटर्न ऑफ कर दिया डाउट, जो हमारे बैड डेप्ट हो गए, डाउटफुल में से जो बैड हो गए, जो ख़राब हो गए, जो बेवकूफ़ निकले, उनको हमने राइट अप कर दिया, ठीक है, बारह सौ का। उसके बाद बोला है टोटल डेटर, टोटल डेटर हमारे पास है एट्टी थाउजेंड के, कब, इकतीस दिसंबर 2012 को अस्सी हज़ार के टोटल डेटर्स थे। तो पूछ रहा है a provision for doubtful debt made five percent, what is, एक प्रोविजन और बनाया गया है फाइव परसेंट का नेक्स्ट ईयर के लिए, what is the amount to be shown in the credit side of the P N L, ठीक है। तो चार चीज़ें यहाँ पे, पाँच पाँच छः चीज़ें दे रखी हैं। एक तो हमें दिया है डाउटफुल डेट स्टार्टिंग में कितना था, छः हज़ार का था। उसके बाद बोला है यहाँ पे कितना राइट ऑफ कर चुके हैं हम, हमने राइट ऑफ किया है बारह सौ का। उसके बाद एक और चीज़ दी है टोटल डेटर्स, टोटल डेटर्स है अपने पास एट्टी थाउजेंड के, और उस एट्टी थाउजेंड में से हमें पाँच परसेंट का रिजर्व बनाना है, यानी प्रोविज़न बनाना है आने वाले टाइम के लिए। तो पूछ रहा है कि हमारे पी एन एल, जो P N L profit and loss account बनेगा, उसके क्रेडिट साइड में कितना अमाउंट जाएगा। देखिए यहाँ पे एक फंडा समझना बहुत ज़रूरी है, जो पी एन एल हमारा बनता है कुछ इस तरह का, तो यहाँ पे हमारे दोनों साइड, इस साइड में जो हमारे डेबिट साइड में आते हैं सारे एक्सपेंसेज आते हैं और क्रेडिट साइड में अपनी इनकम आती है, ठीक है, किसी प्रकार की। तो क्रेडिट साइड में इन जाने का मतलब है कि हमारे कहीं ना कहीं बैड डेट्स कम होंगे, लेकिन जो हमने प्रोविज़न बनाया है वो ज़्यादा होगा, तभी हमारा क्रेडिट में आएगा। नहीं तो अगर क्वेश्चन में पूछा होता डेबिट साइड में कितना अमाउंट जाएगा, तो सीधी सी बात यहाँ पे होती कि हमारे जो प्रोविज़न है वो उससे ज़्यादा हमारे बैड डेट्स हो गए हैं, या प्रोविज़न और बैड डेट बराबर हो गया, तब भी हमारे डेबिट साइड में आएगा। लेकिन प्रोविज़न हमारा एक्सीड कर जाए बैड डेट्स को, यानी कि बैड डेट्स कम हुए लेकिन उसके लिए जो हमने प्रोविज़न बनाया था वो ज़्यादा बनाया था, तो हमारा सीधी सी बात है जो रिमेनिंग अमाउंट है हमारे लिए वो गेन है, प्रॉफिट है एक तरह से, तो वो हमारे राइट हैंड साइड में जाएगा, यानी कि क्रेडिट साइड में जाएगा। तो कितना जाएगा उसको देखते हैं।
इसने स्टार्टिंग सबसे पहले हमें बोल रखा है कि छः हज़ार के हमारे बैड डेट्स थे, ठीक है, और उसने क्या किया, रिटर्न ऑफ कितना किया, बारह सौ रुपये का किया, ठीक है। देखिए छः, ये थे हमारे छः हज़ार का हमने क्या बनाया था, डाउटफुल के लिए प्रोविज़न बनाया था, ठीक है, उसमें से रिटर्न ऑफ कर दिया, यानी कि माइनस कर देंगे कितना, बारह सौ रुपये, ठीक है। ये हमने क्या किया, माइनस कर दिया, तो हमारे पास जो अमाउंट बचेगा, ठीक है, एक मिनट, तो अपने पास कितना निकल के आया, हमने करना क्या, कुछ नहीं है, हमें क्या दिया गया है कि छः हज़ार का हमने प्रोविज़न बनाया हुआ था, यानी कि हमें लग रहा था इतना लॉस होगा, लेकिन एक्चुअल में लॉस कितना हुआ, बारह सौ का ही लॉस हुआ। तो अपने पास रिमेनिंग जो प्रोविज़न है वो अभी भी बचा है, प्रोविज़न कितना बचा रहेगा, चार हज़ार आठ सौ का अपन के पास प्रॉफिट बचा रहेगा, ठीक है, profit in the sense provision बचा रहेगा, ठीक है। वो प्रोविज़न पूरा यूज नहीं हुआ क्योंकि बारह सौ का ही प्रोविज़न यूज हो पाया, क्योंकि बैड डेट हमारे कम निकले, हमने सोचा था छः हज़ार के निकलेंगे, वो निकले बारह सौ के, तो बारह सौ रुपये हमने राइट ऑफ कर दिए, यानी कि उसको हटा दिया हमने। तो हमारे पास चार हज़ार आठ सौ का अभी भी अपने पास प्रोविज़न बचा हुआ है पुराना वाला। अब बोल रहा है कि इसमें एक नया अभी प्रोविज़न क्रिएट करो, नया प्रोविज़न क्रिएट करना है हम, तो हमेशा प्रोविज़न किस पे क्रिएट होता है, डेटर पे होता है, ये ध्यान में रखना। तो डेटर अपने पास कितना है, अस्सी हज़ार के डेटर हैं अपने पास, और इस पर बोला कि पाँच परसेंट का आप प्रोविज़न क्रिएट करो, कर देते हैं पाँच परसेंट का, ये लो पाँच परसेंट का प्रोविज़न हमने क्रिएट किया, तो ये अमाउंट आप निकालेंगे तो ये आता है फोर थाउजेंड, ठीक है, चार हज़ार का अपने, अपने पास नया रिजर्व हो गया। अब देखो सीधी सी बात है, चार हज़ार का अपने पास नया रिजर्व, नया प्रोविज़न बन गया और चार हज़ार आठ सौ का अपने पास पुराना प्रोविज़न है, ठीक है। तो हमारे जो ये देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, ये प्रोविज़न का जो हमारा ओल्ड प्रोविज़न में से न्यू प्रोविज़न हमारा हमेशा जो है, न्यू में से ओल्ड हमारा हमेशा माइनस होता है। तो यहाँ पे एक्चुअल में सिचुएशन क्या देखने को मिलती है कि जो हमने न्यू प्रोविज़न बनाया है वो ज़्यादा रहता है हमेशा मैक्सिमम कंडीशन में, लेकिन यहाँ पे देखो ओल्ड प्रोविज़न हमारा ज़्यादा है, तो अगर हम माइनस करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, सरप्लस आता है। इसलिए जो ये सर आठ सौ रुपया बच गया है ये हमारा credit side of P N L जाएगा। देख ध्यान देना, अगर इसकी जगह पे यहाँ पे चार हज़ार पुराना रहता, ठीक है, चार हज़ार अगर पुराना प्रोविज़न रहता, चार हज़ार आठ सौ अगर हमारा नया प्रोविज़न बनता तो आठ सौ रुपया हमारा debit side of P N L जाता, क्योंकि हमने नया प्रोविज़न बनाया है, नए में से हम पुराने प्रोविज़न को माइनस करते हैं। लेकिन यहाँ पे तो हमारा पुराना प्रोविज़न ही ज़्यादा है, तो सीधी सी बात है, हमें तो एक तरह से गेन हो गया, हमें तो हमारा प्रॉफिट हो गया वो आठ सौ रुपये, तो उसको हम क्रेडिट साइड डालेंगे, ठीक है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका सही आंसर है अपने पास ऑप्शन नंबर डी जो है आठ सौ रुपये। उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन है, the balance of old provision for doubtful debt on एक अप्रैल दो हज़ार बारह कितना था, दस हज़ार था। हमारे पास क्या था, हमारे पास है old provision for doubtful debt, दस हज़ार का ओल्ड प्रोविजन है, ठीक है। Bad debts written off during दो हज़ार बारह तेरह अमाउंटेड टू ट्वेल्व थाउजेंड, यानी कि हमने क्या किया, हमारे पास था प्रोविज़न, ओल्ड प्रोविज़न था दस हज़ार का और हमने बारह हज़ार का क्या कर दिया, रिटर्न ऑफ कर दिया। तो अपने पास ज़्यादा हमने रिटर्न ऑफ कर दिया तो दो सौ रुपये का हमें क्या हो गया, हमारे प्रोविजंस को एक्सीड कर गया है, दो सौ रुपये का ज़्यादा हो गया। प्रोविज़न कम, पहले क्वेश्चन में क्या था, प्रोविज़न हमारा ज़्यादा था, बैड डेट कम थे, लेकिन यहाँ पे प्रोविज़न कम है और बैड डेट ज़्यादा है, तो दो हज़ार का ये सीधा सीधा लॉस है, ठीक है। For new provision required was rupees fifteen thousand. अब बोल क्या रहा है कि यहाँ पे पंद्रह हज़ार का एक और नया प्रोविज़न यहाँ पे क्रिएट किया गया है। तो बोल रहा है what is the total amount to be debited to profit and loss account on account of bad debt and provision for doubtful debt. देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में क्रेडिटेड था, यहाँ पे क्या है, डेबिटेड है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ लो फिर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला क्या गया है, हमारे पास क्या था, दस हज़ार के हमारे डाउटफुल डेट थे, हमें लगता था दस हज़ार के होंगे, लेकिन एक्चुअल में हो गए वो बारह हज़ार के निकल गए। तो दो हज़ार हमें अपने से, अपने जो अदर सोर्सेज थे उससे इसमें डालना पड़ेगा, तो दो हज़ार का तो हमें लॉस हो ही गया सीधा सीधा। उसके बाद बोला है कि and the new provision required on thirty first March two thousand seven was fifteen thousand. एक और नया प्रोविजन हमने क्रिएट कर दिया फिफ्टीन थाउजेंड का, ठीक है। तो टोटल अमाउंट पूछ रहा है कि हमारे जो डेबिट साइड में जाएगा तो कितना जाएगा, तो सीधी सी बात है दो हज़ार यहाँ से हमें क्या हो गया, लॉस हो गया है, और फिफ्टीन थाउजेंड का तो नया प्रोविज़न बनाया ही है, तो प्रोविज़न एक तरह से हमारे लिए क्या होता है, एक्सपेंस होता है। तो fifteen plus two seventeen thousand, तो सेवनटीन थाउजेंड हमारा किस में जाएगा, debit side of P N L जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है A and B sharing ratio in the profit sharing ratio of three to two and having capital of thirty thousand for A and rupees fifteen thousand for B decided to dissolve their firm after paying off all liability. Cash realized from the various asset is rupees 15,000. How will the amount be distributed to A and B? देखो यहाँ पे बोला है एक पार्टनरशिप फर्म है A and B की, वो बोला है कि वो अपना प्रॉफिट और लॉस शेयर करते हैं थ्री टू टू के रेशियो में, और उनकी कैपिटल, कैपिटल है थर्टी थाउजेंड एंड फिफ्टीन थाउजेंड, और बोला है कि कुछ टाइम के बाद उनकी फर्म क्या होती है, डिसॉल्व, वो अपने फर्म की लीगल एग्जिस्टेंस ख़त्म करना चाहते हैं और उन्होंने अपनी सारी लाइबिलिटीज़ का पेमेंट कर दिया, और उसके बाद उनके पास जो रियलाइज्ड वैल्यू है यानी कि उनके पास जो प्रॉफिट बचता है वो फिफ्टीन थाउजेंड बचता है। तो वो किस रेशियो में कितना कितना अपने आप में फिफ्टीन थाउजेंड को बांटेंगे। तो ध्यान रखना इस चीज़ को कि जो सारी लाइबिलिटीज़ को पे आउट करने के बाद अपने पास जो प्रॉफिट बचता है वो उनके old profit and loss sharing ratio में बढ़ता है। तो old profit and loss sharing ratio क्या है, थ्री इस टू टू है। तो फिफ्टीन थाउजेंड को बांटेंगे थ्री इस टू टू में, किस तरह से बांटेंगे उन्हें पहले वीडियो में बताया हुआ है, अभी फिर से बता रहा हूँ। थ्री है तो थ्री ऊपर आ जाएगा और नीचे दोनों का टोटल आ जाएगा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और थ्री थ्री जा नाइन, तो नाइन थाउजेंड तो किसका हो गया, ए का शेयर हो गया। ऑब्वियस सी बात है ऑप्शन नंबर ए सही है, लेकिन सेकंड भी निकाल लेते हैं हम। अब क्या होगा, ये थ्री की जगह पे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा और नीचे सेम टू सेम रहेगा, तो थ्री थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स थाउजेंड आ गया। अपना ऑप्शन नंबर ए सही है इस तरह से, ठीक है। और जो गार्नर वर्सेस, एक बात और ध्यान रखना इसके साथ ही, ये तो हमारा था जब वो खुद से डिसॉल्व कर रहे हैं फर्म को और अपनी लाइबिलिटी का पेमेंट करने के बाद जो प्रॉफिट बच रहा है उसको शेयर कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो आपने गार्नर वर्सेस मुर्रे वाला आपने पढ़ा होगा, ठीक है, गार्नर वर्सेस मुर्रे, और इसमें एक तो और था विल्किंस, तीसरा पार्टनर था, इसको ध्यान रखना, इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि कौन सा पार्टनर यहाँ पे इंसॉल्वेंट हुआ था, वो हुआ था मुर्रे, वो सॉरी विल्किंस, और गार्नर और मुर्रे को उसका जो शेयर था उसका भुगतान करना पड़ा था अपने उससे। तो ये कौन से रेशियो में बांटेंगे, ठीक है, गार्नर वर्सेस मुर्रे लॉ के अकॉर्डिंग आएगा तो ये आएगा आपके जो कैपिटल है, ठीक है, जो उनकी कैपिटल थी, लास्ट कैपिटल थी फर्म में, उसके रेशियो में बांटेगा। यहाँ पे बांटेंगे ये वन इस टू टू के रेशियो में, ये टू इस टू वन के रेशियो में ये बांटते हैं अभी, ठीक है। अगर यहाँ पे गार्नर वर्सेस मुर्रे का केस होता, लेकिन नॉर्मल से कहीं पे कुछ स्पेसिफाइड नहीं है, तो ये आपके old profit and loss sharing ratio में बांटेंगे। I hope ये क्लियर है क्वेश्चन। नेक्स्ट पर बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, ओपनिंग इन्वेंट्री है अपने पास three thousand five hundred, closing inventory है fifteen hundred, cost of goods sold है twenty two thousand, what is amount of the purchase. सीधा सा क्वेश्चन है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का क्वेश्चन है। Cost of goods sold equal to होता है cost of C O G S होता है opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock, ठीक है। तो इसमें वैल्यू पुट कर दोगे तो आपका आंसर अपने आप निकल आएगा। ओपनिंग स्टॉक कितना है, three five double zero plus अपने को क्या निकालना है, परचेज निकालना है, और साथ में क्या दिया है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे रखा है, तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को इस साइड लिख लेते हैं बाईस हज़ार, ठीक है, बाईस हज़ार इस साइड आ गया। और उसके बाद क्या दिया है, what is the amount of the closing inventory दिया है, तो माइनस कर लेंगे क्लोजिंग इन्वेंट्री को वन फाइव डबल जीरो, ठीक है। तो परचेज हमें निकालना है, परचेज को यहीं रहने दो, बाकी सारी चीज़ें इधर शिफ्ट कर दो, ठीक है। ट्वेंटी टू थाउजेंड को आप आ, क्या करोगे, ट्वेंटी टू थाउजेंड को इधर ले आओगे, twenty two thousand, twenty two thousand ये फिफ्टीन थाउजेंड जो आपका है उसको आप लेफ्ट हैंड साइड में ले आओगे तो वो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड, और साथ में माइनस हो जाएगा कितना, थ्री फाइव डबल जीरो, ठीक है।
तो इस तरह से आपका ये आंसर कितना आ जाता है, ट्वेंटी थाउजेंड आपका आ जाता है। बेसिक मैथ्स है, कुछ ज़्यादा इसमें है नहीं। एक फार्मूला याद करना आपको सीधा सा कि cost of good sold equal to क्या होता है, opening stock plus purchases plus direct expenses minus closing stock. अब सी ओ जी एस आपको दिया है, ओपनिंग स्टॉक आपको दिया है, क्लोजिंग स्टॉक आपको दिया है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं दिया है तो इसको छोड़ देंगे और परचेज निकालना है बस। सी ओ जी एस दिया है, ओपनिंग को इधर ले आओ, क्लोजिंग को भी इधर ले आओ, परचेज अपने आप निकल आएगा ट्वेंटी थाउजेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है among the following which is not error of commission. देखिए अलग अलग तरह की यहाँ पे एरर होती है, ठीक है। एरर ऑफ कमीशन होती है, एरर ऑफ ओमिशन होता है, कंपनसेटिंग एरर होता है, तो वो अलग अलग तरह का एरर होता है। मैं थोड़ा थोड़ा बता दूंगा अभी। देखो एरर ऑफ कमीशन जो दिया गया है वो क्या होता है, ये बेसिकली क्लरिकल एरर को डिफाइन करता है, ठीक है। जो क्लरिकल एरर है, जैसे आपने कुछ अमाउंट आपका, आपने कुछ और था, जैसे वन थाउजेंड था तो टेन थाउजेंड कर दिया है ना, कुछ कहीं पोस्ट करना था कहीं और पोस्ट कर दिया, इस तरह से जो एरर होती है उसको error of commission, basically clerical error, ठीक है। एरर ऑफ प्रिंसिपल क्या होता है, एरर ऑफ प्रिंसिपल होता है जिसमें हमारे अकाउंटिंग प्रिंसिपल का वॉयलेशन होता है। फॉर एग्जांपल जैसे हम कहते हैं डबल एंट्री सिस्टम, ठीक है, लेकिन वो हमारा double entry system accounting principle है, लेकिन हमने क्या किया, सिंगल एंट्री कर दी, ठीक। जैसे कैश अकाउंट डेबिट, जैसे हमें कैश कैश मिला अपने डेटर से तो cash account debit to debtors, लेकिन हमने क्या किया, डेटर तो कैश तो हमने क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, लेकिन डेटर कम नहीं किया, तो ये हमारा किस तरह का एरर है, एरर ऑफ प्रिंसिपल है। इसके अलावा एरर ऑफ ओमिशन, ठीक है, एरर ऑफ ओमिशन क्या होता है, जिसमें हमारी पूरी की पूरी एंट्री या पूरा का पूरा ट्रांजेक्शन करना ही हम भूल जाते हैं, ओमिस, ओमिट कर देते हैं, तो वो एरर ऑफ ओमिशन होता है। और इसके बाद आता है कंपनसेटिंग एरर। कंपनसेटिंग एरर वो एरर होती है जिसमें एक गलत एंट्री दूसरे गलत एंट्री को कंपनसेट कर देती है, यानी कि उसका प्रभाव कुछ नहीं पड़ता बेसिकली। जैसे हमने किया ना, एक गलत एंट्री करी लेकिन उसके साथ ही उसके साथ ही एक दूसरी गलत एंट्री भी होगी तो वो एक दूसरे को एंट्री कंपनसेट कर देगी, उसका डिसबैलेंस नहीं रहेगा, तो वो हमारा रहता था कंपनसेटिंग एरर। तो यहाँ पे पूछ रहा है एरर ऑफ कमीशन कब होता है, कब नहीं होता है, which is not an error of commission. देखिए रॉन्ग टोटलिंग, बिल्कुल रॉन्ग टोटलिंग में क्लरिकल एरर होता है और इस तरह का एरर को कमीशन बोला जाता है, error of commission. Recording the wrong amount, ये अभी अभी बताया मैंने, बिल्कुल ये होता है error of commission. Wrong posting, wrong posting भी होता है। और escape from posting, escape from posting नहीं होता क्योंकि ये एरर ऑफ ओमिटिंग हो गया, ठीक है, ओमिट कर दिया हमने, एस्केप कर दिया, तो इसका रही सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, यह क्वेश्चन क्या था एक बार फिर से देख लो आप लोग। When among the following which is not an error of commission, कौन सा एरर ऑफ कमीशन नहीं है? तो तीनों एरर ऑफ कमीशन हैं एक्सेप्ट एस्केप फ्रॉम पोस्टिंग, जो पोस्टिंग हमने छोड़ दी थी वो हमारा ओमिटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है six question, internal check means. Internal check पहले भी हमने डिस्कस किया हुआ है, तो हम इंटरनल चेक में क्या करते हैं, checking the accounts by cashier, checking of accounts by the internal auditor, checking the work of one person by another automatically, managerial control internally over the subordinate. यानी कि इंटरनल चेक में मैंने पहले भी बताया था कि एक एम्प्लॉय दूसरे एम्प्लॉय के वर्क की जांच करता है। इस तरह से यहाँ पे जो साइटेशन किया जाता है, यानी कि जो आ, काम वर्क को होता है उसको एक तरह से बांटा, अलग-अलग तरह से बांटा जाता है। तो इसका सही आंसर सी है, checking the work of one person by another automatically. ठीक है, वेरिफिकेशन इंक्लूड, यानी कि वेरिफिकेशन में क्या क्या इंक्लूड किया जाता है, वैल्यूएशन किया जाता है, एग्जिस्टेंस की जाती है, या ऑनरशिप एंड टाइटल किया जाता है, या ऑल ऑफ the above. देखिए वैल्यूएशन का, वेरिफिकेशन का मतलब होता है वैल्यूएशन भी होता है, एग्जिस्टेंस भी होता है, ऑनरशिप एंड टाइटल भी होता है। क्योंकि देखो वेरीफाई, हम कोई भी चीज़ वेरीफाई कब करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मुझ, मैं दुकान में गया, किसी दुकान में गया, मुझे वेरीफाई करना है कि मैं इस दुकानदार को, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ये दुकान इस दुकानदार की है या नहीं है, ये इसका ऑनर है या नहीं है, इस चीज़ को मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ। मैं क्या करूँगा, पहले तो मैं देखूंगा कि दुकान कहाँ पे, उसकी वैल्यू करूँगा, ठीक है, बड़ी है छोटी, जो भी मैंने अपने मन में बनाया। उसके बाद मैं एग्जिस्टेंस देखूंगा उसकी, उसके, उसके जो आसपास, मतलब उसके, वो उसके, उस दुकानदार के एग्जिस्टेंस देखूंगा कि वो काउंटर पे बैठ रहा है या अदर जो सामान देने वाला सेल्समैन टाइप का काम कर रहा है। अगर वो काउंटर पे बैठ रहा है तो बेसिकली वो क्या रहेगा, मालिक रहेगा। और इसकी तरह से ऑनरशिप एंड टाइटल, फिर लास्ट में हम क्या देखेंगे, उससे पूछेंगे कि आप इसके ऑनर हैं और आपके पास जो प्रोपराइटर है उसका टाइटल है, सीधी सी बात है। तो ये आपका बेसिक कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, option number D, all of the above. By whom from the following auditor can be reappointed, यानी कि Auditor को री अपॉइंट कौन कर सकता है। रिपॉइंट मतलब दोबारा अपॉइंट करना, इसमें दोबारा अपॉइंट करने के अलग अलग केसेस हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल वो छोड़ कर चला गया, या हमने उसे कंपनी से निकाल दिया, या उसको you know उसकी डेथ कैजुअलिटी कुछ हो गई, या उसका रिटायरमेंट हो गया, तो इस तरह की चीज़ें होती है जिसमें हमें Auditor को रीअपॉइंट करना पड़ता है पुनः। तो इसमें तीनों लोग इसको कर सकते हैं, डायरेक्टर भी कर सकता है स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके, शेयर होल्डर भी कर सकते हैं, शेयर होल्डर तो करते ही हैं, और सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसमें कर सकती है। तो ऑल ऑफ the above इसका राइट आंसर है। नाइन्थ क्वेश्चन है liability of the partner in respect of the firm's debt is. याद रखना फर्म्स के जो पार्टनर होती है उनकी लाइबिलिटी हमेशा अनलिमिटेड होती है। On the other hand if we talk about joint stock company, the liability of the shareholders is limited and unlimited both. कुछ भी केस हो सकता है, लेकिन पार्टनरशिप के केस में हमेशा लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number B unlimited.
A government company is one which in which at least the following percent of the share capital held by the central and state government. इसको हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, मैंने सीधे सीधे बोला है 51% देखना है स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट। तो सीधी सी बात है वो हमारे क्या हो जाएगी, गवर्नमेंट कंपनी हो जाएगी। तो 50 नहीं देखना है, 51 देखना है, क्योंकि 50 आधा हो गया, आधे से ज़्यादा 1/3 हम देखते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्या हो गया, 51% गवर्नमेंट कंपनी, और उसको हेल्ड किया जा सकता है किसी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, या पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है planning function of the management is performed by. अब बताइए प्लानिंग फंक्शन मैनेजमेंट, अ, कौन से मैनेजमेंट के द्वारा परफॉर्म की जाती है? Top level management, middle level management, lower level management या नन ऑफ the above. तो यहाँ पे जैसे बात आती है top level management, top level management का काम होता है स्ट्रेटजीज को बनाना, पॉलिसीज को बनाना, ठीक है। ये जो काम होता है रेगुले-, रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाना, तो ये काम होता है हमारा टॉप लेवल मैनेजमेंट का। मिडिल लेवल मैनेजमेंट का काम होता है कोऑर्डिनेशन का, ठीक है, अलग-अलग डिपार्टमेंट में कोऑर्डिनेशन करना, ठीक है, अपने सबऑर्डिनेट पे, सबऑर्डिनेट को काम करवाना या इस तरह की चीज़ें जो होती हैं वो मिडिल लेवल में होती है। लोअर लेवल मैनेजमेंट में होती हैं जो हमारा सुपरवाइजर रहता है। सुपरवाइजर क्या करता है, अपने फोरमैन्स पे रूल्स एंड रेगुलेशंस अप्लाई करता है, आपको इतने घंटे काम, उनको सुपरवाइज करने का काम। तो प्लानिंग फंक्शन हमेशा तीनों डिपार्टमेंटों को मिलाकर बनाया जाता है। टॉप लेवल मैनेजमेंट भी होता है उसमें, मिडिल लेवल मैनेजमेंट भी होता है, लोअर लेवल मैनेजमेंट भी होता है। तो इसका none of the above answer सही रहेगा, क्योंकि अगर ऑल ऑफ the above रहता तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाता, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। Special plans made for facing competition are known as, जो स्पेशल प्लान्स बनाए जाते हैं कंपटीशन को फेस करने के लिए, ठीक है, तो उसके लिए उसको ऑब्जेक्टिव होता है, स्ट्रेटजीज होते हैं, पॉलिसीज होते हैं या बजट होते हैं। देखो ऑब्जेक्टिव तो हर कोई सेट करता है, हम कोई भी काम करते हैं हमें ऑब्जेक्टिव सेट करने होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं दुकान में गया, मुझे ऑब्जेक्टिव सेट करना है कि मुझे दुकान से लाना क्या है, तो these are my objectives, सीधी सी बात। अब रहे पॉलिसीज की बात, पॉलिसी होता है हमारे रूल्स एंड रेगुलेशन। जैसे मैं दुकान पर गया तो मुझे को-, किससे जाना है, बाइक से जाना है, कार से जाना है, घर वालों ने बोला कि पैदल जाओ तो पैदल जाना है, तो पॉलिसी है, ठीक है। <laughs> तो उस तरह की वो हो गई पॉलिसी। बजट क्या होता है, बजट हमारा एस्टिमेशन होता है in the cash, in the form of the cash. Budget हम क्या करते हैं, फॉरकास्टिंग के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। भविष्य में जो अनसर्टेनिटी है उसको मीटअप करने के लिए हम कुछ पहले से प्लानिंग करके चलते हैं, वो बजट होता है हमारा, ठीक है। स्टेटमेंट ऑफ, एक तरह से फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है बजट, ठीक है, जो फॉरकास्टिंग की जाती है डिफरेंट डिफरेंट पीरियड के लिए, तो वो हमारा है। लेकिन स्ट्रेटेजीज हमारे स्पेशल प्लान्स के लिए बनते हैं, ठीक है। स्ट्रेटेजीज मतलब जिसमें हम S W O T SWOT analysis करते हैं, strength, weakness, opportunity and threat, ये चीज़ें हम स्ट्रेटेजी में देखते हैं। तो स्ट्रेटेजी इसका सही आंसर है स्पेशल प्लान्स के लिए। Span of management means, span of management हमारा क्या होता है, ये हमारे फेल्स के जो फोर्टीन प्रिंसिपल्स हैं उसका एक प्रिंसिपल है स्पैन ऑफ मैनेजमेंट। तो स्पैन ऑफ मैनेजमेंट का मतलब होता है कि एक जो अधिकारी है, एक जो मैनेजर है, उसके अंदर कितने उसके सबॉर्डिनेट काम करते हैं, ठीक है। उसके अंदर इतने ज़्यादा लोग भी ना हो कि उन पे कंट्रोल ना कर पाए, इतने कम लोग भी ना हो कि वो वेला बैठ रहे हैं ना, आइडल बैठ रहे हैं एक तरह से। तो उसको बोलते हैं स्पैन ऑफ मैनेजमेंट। ये ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए। तो इसमें देखते हैं, a good organisation should consist of five department, ये इससे क्या मतलब। सेकंड है authority of the each person must be clearly defined, ये भी ज़्यादा कुछ नहीं। Each subordinate should have one supervisor. And last है a manager can survive a limited number of the executive. देखिए यहाँ पे क्या बोला है, Each subordinate should have one supervisor. जरूरी तो नहीं है, जरूरी नहीं है। एक सबॉर्डिनेट कहाँ पे होता है ऐसा, एक सबॉर्डिनेट के ऊपर एक मैनेजर जो अगर रखने लग गए तो कंपनी में वर्कर कम और हमारे मैनेजर्स को ज़्यादा रखना पड़ेगा। तो इसके लिए राइट आंसर हमारा डी होता है, a manager can supervise a limited number of the executive. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ज़्यादा भी लोग उसके अंडर नहीं रहने चाहिए, कम भी नहीं रहने चाहिए, ठीक है। तो स्पैन एक जो कंट्रोल का एरिया है वो हमारा आ, एक तरह से मीडियम टर्म का रहना चाहिए। फोर्टीन क्वेश्चन है, the function of an auditor is, एक Auditor होता है उसके क्या फंक्शन होते हैं, to examine arithmetical accuracy of the accounts, B है to detect and prevent errors, C है to detect and prevent frauds, D है ऑल ऑफ the above. ये तो आप सबको पता ही है, ये सारे काम हमारे Auditor के रहते हैं। ऑडिट अकाउंट इसीलिए किया जाता है ताकि हमें अपने जो you know arithmetical accuracy है, यानी कि जो हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं वो सही बने हैं नहीं बने हैं, हमारे ट्रायल बैलेंस सही बना नहीं बना, हमारे जो बैलेंस शीट है वो टैली कर रही है नहीं कर रही है, तो ये हमारे अर्थमेटिक एक्यूरेसी में आ गया। To detect and prevent error, error अलग अलग तरह के जो एरर है, जो चार एरर की हमने बात करी थी, error of commission, error of omission, ठीक है, error of error of principle और कंपनसेटिंग एरर। तो ये जो एरर होते हैं इनको भी कौन प्रिवेंट और डिटेक्ट करता है, डिटेक्ट करता है हमारा Auditor, इसीलिए ऑडिटिंग कराई जाती है, और फ्रॉड्स को भी। तो बेसिकली इसका आंसर क्या हो जाता है, ऑल ऑफ the above इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। आज का लास्ट क्वेश्चन है, audit is compulsory for, audit किसके लिए कंपलसरी होता है, तो ये हमारा होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, audit is compulsory for joint stock companies, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन भी है पार्टनरशिप फर्म। पार्टनरशिप के लिए हमेशा वॉलेंट्री होता है, ठीक है। कहीं पे ऑप्शन में आ गया कि ऑडिट is voluntary for, तो you will choose the option partnership firms, ठीक है। तो इस तरह से इसका answer number option number C सही है। I hope कि आपको इसके क्वेश्चन समझ में आए होंगे, ठीक है। नया कुछ सीखने को मिला, कुछ क्वेश्चंस मैंने आज इसमें जानबूझकर मैंने रिजर्व से डाले थे, प्रोविज़न से डाले थे, ताकि आपको उसका भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो आपको मुझे लगता है कि आज तो समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें यार, क्योंकि लोग वीडियो बहुत देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करके कोई नहीं जा रहा, लाइक करके कोई नहीं जा रहा। तो इससे हमें क्या होता है, मोटिवेशन नहीं मिल पाता है। हमें लाइक से कोई कुछ मिलता नहीं है, सिर्फ मोटिवेशन मिलता है। तो I hope आप समझ गए होंगे। सो गाइज मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। तब तक आप इसको रिवाइज करें, देखें अच्छे से और फिर अपनी राय भी बताएं। Thank you so much, keep watching, bye bye, take care.